दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक ऐसा ai tool बताने वाला हूं जिसकी मदद से आप unlimited photo generate कर सकते हैं। ज़्यादातर क्या होता है, किसी भी ai tool में बहुत सारा photo जनरेट करने के लिए उसका सब्सक्रिप्शन लेना पड़ता है, लेकिन आपको इस ai tool में कोई भी सब्सक्रिप्शन लेने की जरूरत नहीं है। आप इसमें जितना photo जनरेट करना चाहते हैं, जैसा भी चाहते हैं, आप बिल्कुल फ्री में जनरेट कर सकते हैं। इस ai tool में photo जनरेट करने के लिए कई सारे फीचर भी दिए हुए हैं, जैसे कि जिस क्वालिटी में आपको photo जनरेट करना हो, एक नॉर्मल क्वालिटी से लेकर के हाई क्वालिटी तक है, फुल एचडी में साइज सेलेक्ट करना, किस साइज में आप photo जनरेट करना चाहते हैं। इसके अलावा बहुत सारे फीचर दिए हुए हैं। तो चलिए मैं आपको सिखाता हूँ किस तरीके से आप इस ai tool का यूज करेंगे। और दोस्तों, अगर आज का वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करिएगा। दोस्तों, सबसे पहले आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहाँ पे आपको एक लिंक मिलेगा, उस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लिंक पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके से वेबसाइट ओपन होगी। ये वेबसाइट है GitHub dot com. Website open होने के बाद आपको इस वाली वेबसाइट में थोड़ा नीचे की ओर आना है। देखिए यहाँ पे एग्जाम्पल दिया हुआ है कि कुछ इस तरीके से आप भी photo जनरेट कर सकते हैं। इसमें यहाँ पे टाइप किया गया था फॉरेस्ट ई एल एफ है और यहाँ पे जनरेट बटन पे क्लिक करके यहाँ पे photo जनरेट किया गया है। आप भी इसी तरीके से कोई भी कैसे भी photo जनरेट कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल फ्री में, आपको कोई भी सब्सक्रिप्शन नहीं लेना है। तो इसके बाद यहाँ पे और भी थोड़ा सा नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको मिलेगा कोलेब। देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ, ये दिया हुआ है कोलेब। इसमें यहाँ पे एक ब्लू कलर का बटन है जिसमें लिखा हुआ है ओपन इन कोलेब। आपको इस वाले बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप बटन पे क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरीके से आपको सामने ओपन होगा। देखिए यहाँ पे राइट हैंड साइड में टॉप में दिया हुआ है साइन इन का बटन, आपको इस पर क्लिक करना है और किसी भी जीमेल अकाउंट से आपको साइन इन कर लेना है। तो यहाँ पे मैं जल्दी से साइन इन कर लेता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने साइन इन कर लिया है। साइन इन करने के बाद यहाँ पे आपको एक बटन दिखाई देगा कनेक्ट का, आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करके थोड़ा सा आपको यहाँ पे वेट करना होता है। कुछ ही देर में आपको यहाँ पे दिखा देगा कनेक्टिंग। देखिए यहाँ पे राइट का सिंबल भी आ गया। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे एक बटन दिया हुआ है प्ले का, आपको इस प्ले वाले बटन पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे आपको रन एनीवे पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे कुछ फाइल और मॉड्यूल photo जनरेट करने के लिए ऑटोमेटिक डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। बस आपको यहाँ पे एक दो मिनट वेट करना होता है। अगर दोस्तों आपको अपने फ़ोन में भी ओपन करना होगा तो इसी तरीके से आप अपने फ़ोन में ओपन कर सकते हैं। गूगल क्रोम ओपन करना है और जो स्टेप मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ इसी स्टेप को आपको फॉलो करना है। photo जनरेट करने के लिए यहाँ पे सभी फाइल और मॉड्यूल डाउनलोड हो गए हैं। नीचे आपको यहाँ पे दिखा देगा ऐप स्टार्टेड सक्सेसफुली और कितना समय लगा है तो यहाँ पे आप टाइम दे सकते हैं जीरो पॉइंट सिक्सटी वन सेकेंड। आपको यहाँ पे एक लिंक मिलेगा जिसमें यहाँ पे लिखा हुआ है रनिंग ऑन पब्लिक यूआरएल, आपको इस पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही एक नया पेज ओपन होगा। ओपन होते ही कुछ इस तरीके से आपको दिखाई देगा। इसमें सबसे नीचे में यहाँ पे तीन ऑप्शन दिए हुए हैं, इनपुट इमेज, इनहेंस और एडवांस।
आपको यहाँ पे एडवांस पे क्लिक कर देना है। जैसे एडवांस पे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने राइट हैंड साइड में एक नया पैनल आ जाएगा। देखिए यहाँ पे टॉप में तीन बटन दिए हुए हैं, सेटिंग, स्टाइल, मॉडल्स और एडवांस। सेटिंग के अंदर सबसे पहले यहाँ पे दिया हुआ है प्रीसेट, आप किस टाइप से फोटो जनरेट करना चाहते हैं यहाँ पे प्रीसेट सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद नीचे यहाँ पे दिया हुआ है परफॉर्मेंस, जिसमें यहाँ पे दिया हुआ है क्वालिटी, आपको किस क्वालिटी में फोटो चाहिए। जैसे कि हाई क्वालिटी में चाहिए तो आपको यहाँ पे क्वालिटी पे क्लिक करना है। अगर इससे कम क्वालिटी में चाहिए तो आपको यहाँ पे स्पीड पे क्लिक करना है। अगर और भी कम क्वालिटी में चाहिए तो आपको यहाँ पे स्ट्रीम स्पीड पे क्लिक करना है। ऐसे यहाँ पे दिया हुआ लाइटिंग और हाइपर एच डी। इसके बाद दोस्तों नीचे यहाँ पे दिया हुआ है एक्सपेक्ट रेशियो, जिसमें आप यहाँ पे साइज सेलेक्ट कर सकते हैं, आपको किस साइज में फोटो जनरेट करवाना है। मैं यहाँ पे एक हज़ार चौबीस विड्थ और एक हज़ार चौबीस हाइट पे क्लिक कर देता हूँ। नीचे यहाँ पे दिया हुआ है इमेज नंबर, आपको कितने फोटो जनरेट करवाने हैं। जैसे यहाँ पे बाय डिफॉल्ट में यहाँ पे टू है, हम यहाँ पे कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। यहाँ पे हम वन भी कर सकते हैं, फोर भी कर सकते हैं, थ्री भी कर सकते हैं। जितनी फोटो चाहिए उतनी फोटो यहाँ पे जनरेट हो जाएगी। इसके बाद दिया हुआ है आउटपुट फॉर्मेट, आपको फोटो कैसे चाहिए, पीएनजी में चाहिए, जेपीजी में चाहिए या फिर वेब पेज में चाहिए। तो ज़्यादातर हम यूज करते हैं जेपीजी और पीएनजी, तो मैं यहाँ पे पीएनजी पे क्लिक कर देता हूँ। और इसके बाद नीचे यहाँ पे दिया हुआ है नेगेटिव प्रॉम्प्ट, आपको फोटो में जो नहीं चाहिए आप यहाँ पे टाइप कर दीजिए, वो चीज़ फोटो में आपका नहीं आएगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे दूसरा बटन दिया हुआ है स्टाइल का, इसमें आप यहाँ पे स्टाइल सेलेक्ट कर सकते हैं किस टाइप का फोटो आपको चाहिए। एग्जाम्पल में जिस स्टाइल पे आप जाएंगे एक कैट के साथ है, एग्जाम्पल दिया हुआ है कि कुछ इस तरीके से फोटो जनरेट होगा। मैं यहाँ पे दूसरे पे जाता हूँ तो कुछ इस तरीके से फोटो जनरेट होगा। देखिए यहाँ पे तीसरे पे आ गया, यहाँ पे चौथे पे आ गया, यहाँ पे आ गया पांचवे पे। ऐसे ही यहाँ पे अलग अलग स्टाइल दिया हुआ है। इसके बाद दिया हुआ है यहाँ पे मॉडल्स, आपको किस मॉडल में चाहिए आप यहाँ पे क्लिक करके मॉडल सेलेक्ट कर सकते हैं। और यहाँ पे लास्ट में दिया हुआ है एडवांस, जिसमें आप यहाँ पे फोटो की जूमिंग यानी कि स्केल सेलेक्ट कर सकते हैं और शार्पनेस सेलेक्ट कर सकते हैं। नीचे दिया हुआ है इमेज शार्पनेस। अब फोटो जनरेट करने के लिए हमने यहाँ पे सेटिंग कर लिया। इसके बाद यहाँ पे दिया हुआ है type prompt here to paste parameters, आपको किस टाइप का फोटो चाहिए। जैसे यहाँ पे मैंने टाइप किया five year baby with dogs, type करके इमेज जनरेट करने के लिए यहाँ पे दिया हुआ है जनरेट का बटन, इस पे क्लिक कर देना है। देखिए यहाँ पे टाइम दिखा देगा और नीचे यहाँ पे दिखा देगा प्रोसेसिंग। देखिए प्रोसेसिंग यहाँ पे स्टार्ट हो गया है। प्रोसेसिंग कंप्लीट होते ही फोटो यहाँ पे जनरेट हो जाएगा। और दोस्तों आप यहाँ पे ये भी देख सकते हैं कि एआई किस तरीके से फोटो को जनरेट करता है। देखिए छोटी-छोटी चीज़ों को यहाँ पे कंबाइन करके डिजाइन करके फोटो यहाँ पे जनरेट हो रहा है और ये बिल्कुल फ्री है, आप जितनी फोटो चाहे उतनी फोटो आप यहाँ पे जनरेट कर सकते हैं। देखिए फोटो यहाँ पे जनरेट हो गया। हमने जैसा टेक्स्ट यहाँ पे टाइप किया था सेम वैसे ही यहाँ पे फोटो जनरेट हुआ है। बड़ा करके देखने के लिए आपको इस पर क्लिक करना है। कंप्यूटर में सेव करने के लिए इस पर राइट क्लिक करना है, सेव एज इमेज पे जाना है और यहाँ पे आपको जहाँ भी सेव करना होगा वो एरिया सेलेक्ट करके यहाँ पे सेव पे क्लिक कर देना है। तो देखिए यहाँ पे ये जो फोटो है बिल्कुल फुल एचडी में पीसी में डाउनलोड हो गया। इसी तरीके से आप यहाँ पे किसी भी टाइप का फोटो जनरेट कर सकते हैं। इस बार यहाँ पे टाइप करता हूँ पीकॉक विद एलिफेंट और यहाँ पे जनरेट वाले बटन पे क्लिक कर दिया। तो दोस्तों यहाँ पे प्रोसेसिंग स्टार्ट हो गया है और जो टेक्स्ट हमने यहाँ पे टाइप किया है कुछ ही देर के अंदर ये ai tool photo generate करके हमें यहाँ पे दे देगा। इस बार यहाँ पर क्वालिटी पे क्लिक कर देता हूँ ताकि यहाँ पे जो फोटो जनरेट हो काफ़ी हाई क्वालिटी में। जो टेक्स्ट हमने यहाँ पे टाइप किया था सेम उसी टाइप से फोटो यहाँ पे जनरेट हो गया। मैं आपको बड़ा करके दिखा देता हूँ, ये देखिए। इसे कंप्यूटर में सेव करने के लिए यहाँ पे राइट क्लिक करना है, सेव एज इमेज पे जाना है और जहाँ भी सेव करना होगा आप वहाँ पे लोकेशन सेलेक्ट करके यहाँ पे सेव पे क्लिक कर दीजिए। तो दोस्तों इसी तरीके से आपको अपने कंप्यूटर या फिर मोबाइल फ़ोन के अंदर इस ai tool का यूज करके जितना फोटो आपको जनरेट करना हो और जिस क्वालिटी में करना हो, जिस साइज में करना हो, बड़े आसानी से आप यहाँ से कर सकते हैं, वो भी हंड्रेड परसेंट बिल्कुल फ्री में। तो आशा करता हूँ दोस्तों आज का वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा वीडियो को लाइक कर दें और कंप्यूटर में हमेशा कुछ नया सीखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन प्रेस कर दें। मिलते हैं एक नए वीडियो में। थैंक्स।